कल हमने सैंसेज और सांप्लिंग के बारे में पढ़ा था तो सैंसेज क्या था जब आप जो आपको इंफरमेशन चाहिए जब आप हर एक इंडिवीजुल के पास जाकर उससे कलेक्शन उससे इंफरमेशन कलेक्ट करते हो that is your senses method और उसके contrary sample method कौन सा method है जिसमें आप masses को सभी population को नहीं लेते हो आप कुछ group को उसमें से कुछ group को select कर लेते हो और उससे information gather collect करते हो इसके आगे मैंने यह भी बताया था कौन से दो methods है वो random sampling और non-random में किसी को भी पने नोर्टरी सिस्टम की थरो बता रहा था मैं लिखत हो गिए सबैंडन लोगों, थीए उसे मिक्स करोगे, और रैंडन किसी को भी खोल दोगे. तर जिसका आप पicamente करोगे, जिसका आप नाम निकालते हो इंटरव्यू के लिए, या किसी भी चीज के लिए जिसके लिए आप random sampling use कर रहे हो तो वो आपको क्या है random sampling क्यों क्यों कि हम random लोगों को select कर रहे हैं और इसे के opposite non random sampling क्या है उसमें हमारी अपनी जो interviewer है उसकी अपनी choice होती है कि वो किसे pick करें किसे choose करें जैसी यहाँ पर देखो with the help of this diagram देखो यहाँ पर population है population of 20 कच्चा house and 20 पक्का house ठीक है तो यहाँ पर 20 कच्चा house है पक्का house है अब इसमें से देखो अगर representative sampling हो रही है representative sampling अभी आप इसे आगे पढ़ोगे sampling and non sampling errors में भी आगे पढ़ोगे representative sampling क्या है कि जहाँ पर आपने इन घर में से आपने सब के नाम mix किये lottery system के थुरू आपने one by one names pick किये और इन्हें represent कर दिया ठीक है तो इसमें क्या है randoms घर आएंगे ठीक है एक कच्चा आएगा एक पक्का आएगा क्योंकि हमने equal opportunity दी है उपर 40 houses थे ठीक है तो हमने five कच्चा घर चूस किया five पक्का घर चूस किया अलग अलग slips है हर एक गर को equal opportunity प्रोवाइट की second thing हमने अपनी priority को नहीं रखा हमने किसी की हमने कोई judgment नहीं यहाँ पे किया हमने कोई कि मैं जानता हूँ जो जो मेरे जान पैचान माले मैंने उन्हें select कर दिया तो यहाँ पर देखो यहाँ पर हर किसी को equal opportunity नहीं मिलेगी यहाँ पर जान पैचान से आगे हो सकता है इससे यहाँ पर क्या देख रहे हो आप one two three four five six seven eight houses क्या है कच्छे houses है और बाकी दो पक्य तो इस तरीक से हो सकता है biasness non random sampling में हो जाती है यह इसका एक drawback है next sampling and non sampling errors ठीक है अगर मैं अपकी school से इसका example दूँ एक random और non random का तो जब हम participate करते हैं किसी competition में जब हम बच्चों को बोलते हैं कि आप participate करेंगे और लेकिन हमने किसी selective student को लिया है तो अक्सा टीशर्स क्या करते हैं जो उन्हें ब्राइट स्टोडेंट लगते हैं या जो जिन पर टीचर को लगती है कि यह काभिलियत है यह कर सकते है उन्हीं को अक्सा चूस किया जाता है जो बाकी बच्चे अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि बाकी होता है सिर्फ ऑपरचुनिटी मिलने की जरूरत होती है ठीक है अगर आप बच्चे को हर बच्चा स्टेज में जाने से पहले बरता है इससे कोई लीना देना नहीं है कि अगर वो ब्राइट शूटेंट है तो वो स्टेज में जाने से नहीं डरेगा या पिड़ पॉइंट क्या होता है में पॉइंट होता है टूचर को और किसी को भी बायस नहीं दिखाने चाहिए ए ऑपरचुनिटी प्रवाइट करना चाहिए जो की नॉन लंडन संप्लिंग में क्या होता है में सिंग रहता है next is sampling and non sampling error sampling error a population consisting of numerical values has two important characteristics which are of relevance here first central tendency which may be measured by mean median mode अब आपने पड़ा होगा आपने मैच में स्टाट्स में mean median mode mean के अलगलग होते हैं ठीक है shortcut method direct method shortcut method step deviation method ठीक है इसी तरह किसे mode भी होता है और median भी होता है ठीक है तो यही आपके आने वाले आगे चैप्टर्स में आप इसके बार में पढ़ोगे तो इसमें जो errors होती है कुछ उसे sampling errors कहते हैं ठीक है यह तो आपने पढ़ रखा है अब इसके अलावे जो आप स्टायर्ट्स में new chapters पढ़ोगे जो आपने previous कभी नहीं पढ़े है वो है dispersion और and standard deviation mean deviation range तो यह सब आपको पढ़ना है आप मैं CBC student के लिए बता दू mean deviation standard deviation range यह तीन topic आपके से हट चुका है ठीक है आपको मैं पढ़ाऊंगी सबको लेकिन आपको अपनी copy में note नहीं करना है क्योंकि यह आपको इस बाल हट चुका है यह डिलीट हो रहा है portion ठीक है ठीक है आप The purpose of the sample is to get one or more estimate of the population parameter sampling error refers to the difference between the sample estimate and the corresponding population parameter actual value of the characteristics of the population for example average income etc thus the difference between the actual value of a parameter of the population and its estimate is the sampling error it is possible to reduce the magnitude of sampling error by taking a large sample अब इसे में एक example से समझते की sampling error होता क्या है basically ठीक है यह एक example देखो एक consider case of incomes of five farmers of money poor मनी पूर में पांच फार्मर्स की income यहां given है 500, 550, 600, 650, 700 यह मनी पूर में एक गाव में पांच फार्मर्स की income बताए गई है ठीक है तो अगर हमें इसका average निकालना है इस वक्ति आए पांच फार्मर्स की हमें income बता है हम उसका average निकालना है तो maths की student आपने आप सभी को maths में पता ही होगा average कैसे निकालते हैं सब का sum कर देते हैं और उसको total numbers जितने हैं उससे divide कर देते हैं तो सब का sum total कितना आ रहा है सब का sum आ रहा है 3,000 3,000 sum आ रहा है इसको divide किसे कर देंगे कितने farmers थे 5 farmers थे तो number of farmers थे 5 into 100 ठीक है यह मैने average percentage रिकाल दी है आपको सिब average amount बताना है income बताना है तो कितना आएगा average income? 3,000 divided by 5 is 600 ठीक है अब यह हमारी क्या है actual है ठीक है अब आपको कैसे करना है अब आपको sampling error से कुछ लोगों का sum करना है जहां example में आगे कितने ले लिए सिर्फ दो लोगों का ले लिया दो लोगों का कौन सा लिया एक 500 और एक 600 तो अब हम इन दोनों का निकाल देते हैं कि हमें पूरी पब्लिक का पांच लोगों का जानना था जो की आ रहा था कितना 600 लेकिन हमने क्या किया हमने sampling method लिया कुछ लोगों को select किया और उनका average निकाला तो उनका average से हमें पता चला कि total average of income कितना है इसका जो difference है जो इसका difference है कितना है 50 rupees यह इसको कहा जाता है sampling error अब समझ में आये sampling error क्या है कि जो हम actual data हमें जो निकालना होता है वो और जो हमने निकाला होता है through sampling method वो इन दोनों का जो difference होता है this difference is known as sampling error ठीक है तो यह तो हो गई sampling error अब बात आती है non sampling error की non sampling errors are more serious than sampling errors यह one marks question में भी आ जाता है which sampling error is more serious sampling error or non sampling error so non sampling errors are more serious than sampling errors क्यों? because a sampling error can be minimized by taking a large sample it is difficult to minimize non sampling error even by taking a large sample क्यों non sampling errors को ज्यादा serious माना है सकते क्यों अब आप आगे पढ़ोगे even a census can contain non sampling errors even जो हम census करते है जो हम counting करते है population की उसमें भी कुछ और कुछ गलतिया हो जाती है यार वह गलतिया कैसे होती है some of the non sampling errors are non sampling errors कौन कौन से है sampling bias sampling bias sampling bias occurs sampling bias occurs when the sampling plan is such that some members of the target population could not possibly be included in the sample यह कब होता है जब हम किसी कुछ लोगों को include करना छोड़ दे कुछ लोगों को छोड़के हम उनसे information नहीं ले तो अगर आप जब उनका record ही नहीं रखोगे जब उन लोगों को आप पुछोगे ही नहीं उन लोगों को आप exclude कर दोगे सर्वे से तो आप किकर कोई difference आ रहा है अगर आपके जो conclusion है उसमें कुछ अंतर आ रहा है तो आप उसको ठीक भी नहीं कर पाऊगी क्योंकि उन लोगों का record आपने रखा ही नहीं पहला error यह है Second error is Non Response Errors Non Response Errors Non Response Errors होते है इसको बोला जाता है Non Response Error और यह क्या है जब आपका इंटर्व्यूर है उसने अपने लिस्ट पे जिसका नाम लिखा है या तो वह उस परसंसे contact ना कर पाए वह उसका इंटर्व्यू ना ले पाए वह उससे information collect ना कर पाए या फिर तब होता है जब वह उसने उससे mail कर दिया उसने उससे पूछ लिया लेकिन अब वह उसका जबाद नहीं दे रहा तो इन दो cases में क्या होता है इसको बोला जाता है Non Response Error और यह क्या है Non Sampling Errors Next Error in Data Acquisition अब आपको क्या होता है Data Acquisition में भी कई बर mistakes हो जाती है This type of error arises from recording of incorrect responses आपने बोला कुछ और number मैंने record कुछ और कर दिया आपने information कुछ और कहा मैंने कुछ और कर दिया मैंने पूछा How many members are there in your family answer मिला मुझे 10 मैंने लिग दिया उससे 5 ठीक है इस तरह की error इसमें हो जाती है Suppose the teacher asks the students to measure the length of the teacher's table in the classroom इसे example से समझो कि जैसे school में teacher ने कहा कि आप अपने room की tables की length हो नापो, measure करो the measurement by the students may differ, तो हर बच्चे की measurement हो सकता है कि वो अलग the differences may occur due to differences in measuring tip तो यह जो difference आया है अलग-अलग तरीके से measuring tip को नापने की वज़े से कैसे हो सकता है तो मैं आपको एक example बता रही थी कि उसमें डिफरेंसिस क्या किस वज़े से हो सकते हैं या तो measuring tape की वज़े से हो सकता है या फिर बच्चों ने क्या है ठीक तरीके से measure नहीं किया सिमिलर्ली सब्सक्राइब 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 तो वो कैसे करेंगे we know that prices vary from shop to shop अब हर shop में एक चीज की एक थिंक की किसी object की यह example orange का है तो orange की हर shop में हो सकता है कि rate अलग-अलग हो we know that prices vary from shop to shop and from market to market prices also vary according to the quality therefore we can only consider the average prices ठीक है quality में भी difference हो सकता है उसके prices में भी difference हो सकता है इसलिए हम accurate amount किसी का exactly नहीं बता सकते है इसलिए हम क्या amount लेके चलते हैं हम चलते हैं average amount लेके चलते हैं recording mistakes can also take place as the enumerators or the respondent may commit errors in recording or transcripting the data for example he or she may record 13 instead of 31 जैसे मैंने उपर भी आपका example दिया कि इस तरीके की problem तब भी हो सकती है जब हम record करने में क्या करें mistake कर दे किसी ने 31 बोला है और हमने क्या record कर दिया 30 next is census of India and NSSO there are some agencies both at the national and state level दोनों ही level पे agencies होती है state level पे हर state के level पे भी agencies होती है और international और national level पे भी आपकी agencies होती है ठीक है जो data collect करती है to collect process and tabulate the statistical data some of the agencies at the national level कुछ agencies है national level पे कौन कौन सी agencies है census of India National Sample Survey CSO Central Statistic Office Registrar Registrar General of India Registrar General of India ही census record करती है Directorate General of Commercial Intelligence and Statistics that is DGCIS labor bureau तो यह सारी क्या है यह सारी आपकी national agencies है ठीक है the census of India provides the most complete and continuous demographic record of population सबसे accurate जो सबसे आप भूलोगे exactly जो मतलब total जिससे हम average में बोलते हैं कि पूरी इंडिया की population कितनी है वो हम कैसे बोलते हैं अंदाजी हम approximately बोलते हैं but census of India जो हमें correct information प्रोवाइट करता है कि exactly इंडिया में कितनी population है वो कौन प्रोवाइट करता है इंडिया कब लिया गया था तो यह question आप याद रखेंगे first census of India कब लिया गया था 1881 में ठीक है the census officials collect information on various aspects of population अब census में क्या क्या information ली जाती है तो एक तो sorry यह आपके जो population size को कैसे पूछा जाएगा हर घर में जाकर कितने family members है उसके बारे में information ली जाएगी sex ratio के बारे में census से पता चलता है literacy कितनी है, economy में migrate कितने कर रहे है, rural urban distribution ठीक है इन सबकी information आपको census के थूँ मिल जाता है census data is interpreted and analyzed to understand many economic and social issues in India इसकी help से हमारी economy में जो problems है उनके बारे में पता चलता है जिससे example मैं दूँगी कि अगर population इंडिया में जादा है, तो वो भी कैसे पता चल रहा है, पहले हमें यह पता चल रहा है कि last year कितनी population थी अब कितनी बढ़ गई है तो इसकी वज़े से जब हम इसे record करते है कि population कितनी थी, अब कितनी है तो यह record कहां से होता है two senses होता है, जिससे हमें यह problem पता चली कि हमारे देश में population growth की problem है बहुत rapidly increase growth में हो रहा है, population में हो रहा है ठीक है, तो ऐसी में कोई हमें work करने के लिए place नहीं मिल रही है तो हमें क्या पता चल रहा है हमें indirectly economy में जो problem है कि लोग है लेकिन कुछ लोग पढ़े लिखे नहीं है तो हमें यहां से पता चल रहा है कि literacy problem है, education system ठीक नहीं है उसमें काम करना है ठीक है, फिर youth पढ़े लिखे है लेकिन घर पे बैठे है उन्हें कांग करने के लिए जगा नहीं मिल रही है तो यहां से हमें क्या problem पता चल रही है unemployment की कि अब हमें economy में employment opportunity भी बच्चों को जो भी youngsters उनको provide करनी पड़ेगी इस तरीके से हमें data के बार में पता चलता है जैसे health facility के example दे देते हैं जैसे हमें पता चल रहा है जो infant है जो less than one year के बच्चे होते है उन्हें infant कहते है तो infant जो rate है, infancy rate है वो बहुत डाउन हो रही है ठीक है, sorry बहुत जादा बढ़ रही है बच्चे सर्वाइब नहीं कर पा रहे या फिर जो life expectancy rate होता है वो कम हो रहा है तो इससे में प्रॉब्लम पता चलते है कि हमारी economy में health facility अच्छी नहीं है इसलिए सारी problem हो रही है diseases fell रहे है इसलिए चीज़ हो रही है तो जब हमें एक बर problem पता चलता है इसे इसे इससे अहम इंडियान गवर्मिंट्ट ने establish के किसलिए किया है यौरे जोcue hskी इन नेㅂमिक इस्चीज़ न जोबिल्लम प्रॉब当 टously इंडेट अलौइ пытकना च्छी रहा इंसे पैर इंसे raun कॉरगे रहे पॉर्ट्पर गा पारेखानmbol जर्नल, सर्वेक्षन, सर्वेक्षन, NSS provide periodic estimates of literacy, school enrollment, utilization of educational services, employment, unemployment, manufacturing and service, sector enterprises, morbidity, maternity, child care, utilization of the public distribution system, etc. The NSS 60th round survey January-June 2004 was on morbidity and health care. तभी हमने क्या पढ़ा कि जो NSS किसके बारे में करता है? सर्वे, socio-economic issues के बारे में. इसे सोशियो एक्नामिक इशूस, example, example किस पे literacy rate कितना है, school में, school में कितने बच्चे enroll कर रहे हैं, admission कितने बच्चे ले रहे हैं, ठीक है, educational services क्या क्या प्रवाइट की जा रही है, unemployment कितनी है, ठीक है, इसके बाद morbidity and maternity, child care, utilization of public distribution system, इन सब के बारे में NSS से सर्वे करता है, ठीक आप पर क्या बता है, जो 68th NSS सर्वे था, वो हुआ था January और June, January to June चला था 2004 में, ठीक है, यह one marks question यह भी आ जाता है, कि जो NSS 68th सर्वे हुआ था, वो किस के उपर हुआ था, तो वो सर्वे हुआ था आपका morbidity and health care के उपर, ठीक है, health care आपको समझ आ गया, morbidity or the disease, कितने disease प था, was on consumer expenditure, टेबान माक्स में बीच के questions आ जाते है, 68th सर्वे कब हुआ था, यह आ जाएगा, किस पे हुआ था, morbidity or health care पे हुआ था, कब हुआ था, 2004 में हुआ था, 68th round सर्वे कब हुआ था, 2011-12 में हुआ था, किस के उपर हुआ था, consumer expenditure के उपर हुआ था, सर्वे, The NSS also collects retail of industrial activities and retail prices for various goods. They are used by Government of India for planning purposes. The NSS say, इन सब के उपर, जो socio-economic problem हैं, उसके अलावा, जो various goods हैं market में, industries में, उनकी prices भी पता करती है, किस लिए, ताकि government उससे related आगे की planning कर सके, ठीक है, इस पुरे chapter को पढ़ने के बाद, final conclusion क्या है, Economic facts expressed in terms of numbers and are called data, ठीक है, economic facts को जब हम numbers में represent करते हैं, that is known as data. The purpose of data collection is to understand, explain and analyze the problem and causes behind it. तो हम क्यों data collect करते हैं, हम data इसलिए गलग करते हैं, ताकि हम उससे समझ पाए, ठीक है, analyze कर पाए, problem क्या है, और उसके पीछे, problem के पीछे, reason क्या है, वो पता लगा पाए. Primary data is obtained by conducting a survey, ठीक है, primary data क्या है, जब हम direct survey करते हैं, ठीक है, किसी चीज़ को पता लगाने के लिए, हम खुद survey करते हैं, तो वो primary data होता है. Survey includes various steps which need to be planned carefully, there are various agencies which collect process, tabulate and publish statistical data, these are used as secondary data. और secondary data क्या होता है, जब कोई और agencies कर जो data collect, already data collect किया हुआ होता है, उसको हम use करते हैं. So that is secondary data, however, the choice of the source of data and mode of data collection depends on the objective of the study, लेकिन अब आपको कौन सा mode उसको data collect करने के लिए, कौन सा source आपको choose करना है, वो हमारे उपर होता है, ठीक है, वो हमारे उपर भी होता है, second thing, हम किस चीज़ की study कर रहे हैं, उसके उपर भी होता है, ठीक है, अगर हमें population जानना है, तो obviously हम secondary नहीं कर सकते हमें, अगर हम मुझे population जानना है, सिर्फ answer में लिखने के लिए, अपने question है, कुछ पूछा कि उसमें answer लिखने के लिए, तो obviously मैं secondary data को ही prefer करूँगी, लेकिन अगर वो मेरे को accurate किसी agency या किसी government या upper level पे किसी agency को show करना है, तो उसको primary ही survey करना पड़ेगा, उ इस चैप्टल में आपके इतन ही है, कि अगर हम इसके question answers discuss करेंगे,